नमस्कार दोस्तों, वैसे तो चाइना को पूरे विश्व से माफी मांगनी चाहिए क्योंकि जिस प्रकार का एक्शन हमें देखने को मिला है, चाहे वो कोरोना वायरस का केस में हम बात करें या फिर पड़ोसी देशों के साथ जो टेरिटोरियल एक्सपेंशन करना चाहता है या फिर इवन साउथ चाइना सी के अंदर हम देख सकते हैं। लेकिन यहां पर एक दूसरा केस सामने आया और वो ये है कि चाइना अफगानिस्तान के अंदर स्पेशली ये जो आप एरिया देख रहे हैं यहां पर नॉर्थ ईस्टर्न वाला पूरा एरिया, यहां पर टेरर सेल को ऑपरेट कर रहा है। इसके साथ साथ जो एस्पियोनाज के केसेस होते हैं जिसको हम स्पाइंग कहते हैं, ये सारी चीजें रिसेंटली सामने आई हैं, जिसको लेकर अफगानिस्तान ने अपॉलोजी मांगा है चाइना से। आप यहां पर देख सकते हो, apologise Afghanistan tells China after busting its espionage cell in Kabul. तो ये पूरा मामला है क्या? बेसिकली यहां पर कितने लोगों को गिरफ्तार किया गया है जो चाइनीज सिटीजन्स हैं, इसके अलावा यहां पर मेन मकसद क्या था चाइना का ये सारी चीजें कंडक्ट कराने का, तो काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों यहां पर क्या हुआ है। तो रिसेंटली अफगानिस्तान की अथॉरिटीज ने 10 चाइनीज मेंबर्स को, जी हां 10 चाइनीज मेंबर्स को गिरफ्तार कर लिया है। और यहां पर एक पूरा मॉड्यूल सामने आया है जिसके तहत बताया जा रहा है कि Chinese officials, Chinese citizens Kabul के अंदर, Kabul के आसपास के रीजन में टेरर सेल को ऑपरेट कर रहे थे, जिसको लेकर बीजिंग को काफी बड़ी एम्बेरसमेंट देखने को मिली और वो कोशिश कर रहा है कि किसी प्रकार से यहां पर जो अशरफ गानी की सरकार है अफगानिस्तान के अंदर उसको मना सके ताकि ये केसेस को जल्दी से खत्म किया जा सके। तो यहां पर चार्जेस क्या लगाए जा रहे हैं चाइनीज सिटीजन्स के ऊपर, तो मैं आपको बता दूं कि ये जो 10 चाइनीज सिटीजन्स हैं इसको डिटेन किया गया है बाय अफगानिस्तान की ये सिक्योरिटी एजेंसी है जिसका नाम है national directorate of security NDS। इनके द्वारा 10 चाइनीज सिटीजन्स को गिरफ्तार किया गया है। और यहां पर जो चार्जेस लगाए गए हैं, एक है आपका एस्पियोनाज के चार्जेस, मतलब कि जो स्पाइंग होता है, चाहे अफगानिस्तान के गवर्नमेंट के अंदर एस्पियोनाज के केसेस हों या फिर आसपास जो टेरर आउटफिट्स होते हैं उनके साथ कोई लिंक हो गया। प्लस यहां पर यह देखने को मिला है कि जितने लोग गिरफ्तार किए गए हैं उनके पास एक्सप्लोसिव्स देखने को मिला है, मतलब कि यहां पर टेरर सेल को ऑपरेट किया जा रहा था चाइना के द्वारा। तो ये सारी चीजें यहां पर चार्जेस लगाए गए हैं चाइनीज सिटीजन्स के ऊपर। अब ये जो पूरा गिरफ्तार का मामला है कब से स्टार्ट हुआ? बेसिकली अफगानिस्तान की ये जो एनडीएस है उसने कब से ये क्रैकडाउन करना स्टार्ट किया, तो बताया जा रहा है कि टेंथ ऑफ दिसंबर से यहां पर ये पूरा क्रैकडाउन किया गया है अफगानिस्तान के अंदर।
उनमें से एक जो पहला पर्सन को डिटेन किया गया था, आप इसका नाम देख सकते हो ली यांग यांग, उसको गिरफ्तार किया गया Kabul शहर से और बताया गया कि वो ऑपरेट कर रहा था चाइनीज इंटेलिजेंस के साथ सिंस जुलाई अगस्त के महीने से। तो पिछले 6-7 महीनों से वो यहां पर चाइनीज इंटेलिजेंस यूनिट्स के साथ वो अफगानिस्तान के अंदर ऑपरेट कर रहा था और उसको टेंथ December को ही वेस्टर्न Kabul का जो एक नेबरहुड है वहां से गिरफ्तार किया गया है। और जब उसको गिरफ्तार किया जा रहा था तो उसके घर से करीब यहां पर आर्म्स मिले थे, एमुनिशन देखने को मिला था, कीटामाइन पाउडर हो गया जो कि एक रिक्रिएशनल ड्रग होता है जिसको यूज किया जाता है। ये सारी चीजें यहां पर निकाली गई जब फर्स्ट राउंड ऑफ रेड किया गया अफगानिस्तान की अथॉरिटीज के द्वारा। इसके अलावा एनडीएस के ऑफिशियल्स ने यह भी बताया है कि यहां पर ये जो पर्सन है ली यांग यांग, वो यहां पर लगातार संपर्क में था अलकायदा के, तालिबान के, वीगुर्स जो हैं उनके थ्रू यहां पर इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने की कोशिश कर रहा था। दो प्रोविंसेस का यहां पर नाम लिया गया है, एक है आपका कुन्नार प्रोविंस, दूसरा है आपका बदकशन। यहां पर मैं आपको मैप में दिखा देता हूं, जैसे कि आप देख सकते हो कई सारे प्रोविंसेस आपको देखने को मिलेंगे। तो जैसा कि मैं आपको स्टार्टिंग में बता रहा था, ये जो नॉर्थ ईस्टर्न वाला पार्ट है यहीं पर सारी गतिविधि देखने को मिल रही है। तो यहां पर आप देख सकते हो ये आपका कुन्नार का प्रोविंस और ऊपर अगर आप देखेंगे ये है आपका काफी बड़ा बदकशन प्रोविंस। तो ये जो दो प्रोविंस है दोस्तों, आपको ध्यान रखना है कि ये जो पाकिस्तान है इस साइड, यहां पर खैबर पख्तूनख्वा का प्रोविंस सटता है। तो कहीं ना कहीं यहां पर ये जो पूरा मामला है वो पाकिस्तान के साथ भी कुछ लिंक होता हुआ दिख रहा है, क्योंकि सारी चीजें यहीं पर की जा रही हैं। ज्यादातर अगर आप तालिबान की एक्टिविटीज, अलकायदा की एक्टिविटीज, जितनी भी चीजें देखेंगे दोस्तों, तो वो ज्यादातर आपको इस बॉर्डर पर देखने को मिलेंगी। इसके अलावा जो सेकेंड पर्सन को यहां पर अरेस्ट किया गया वो एक महिला थी, चाइनीज वुमेन थी ऐसा बताया जा रहा है। उसका नाम है शाह हुंग, जैसा कि आप यहां पर देख सकते हो। And let me tell you, वो बेसिकली क्या करती थी, Kabul के अंदर एक रेस्टोरेंट चलाया जाता था उसके द्वारा। तो टेंथ ऑफ December को ही, उसी दिन जब यहां पर ली यांग यांग को गिरफ्तार किया गया, उसी दिन इस महिला को भी गिरफ्तार किया गया था और एनडीएस ने उसके पास से भी कुछ एक्सप्लोसिव मटेरियल्स बरामद किए और उसके बाद आगे चलकर आठ और लोगों को गिरफ्तार किया गया है और टोटल मिलाकर टेन चाइनीज सिटीजन्स को यहां पर गिरफ्तार किया गया। अब देखिए ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट क्यों है इतना, क्योंकि यहां पर आशंका तो जताई जा रही थी कि चाइना के जो मेंबर्स हैं वो कहीं ना कहीं कोशिश कर रहे होंगे अफगानिस्तान के अंदर स्पाइंग करने की, लेकिन फाइनली कई वर्षों में यहां पर पहली बार जो चाइनीज नेशनल्स हैं वो पकड़े गए हैं स्पाइंग करते हुए अफगानिस्तान के अंदर। और इसका लिंक आपको समझना है दोस्तों, क्योंकि आपको पता होगा कि डोनाल्ड ट्रंप के दौरान यहां पर लगातार कोशिश की जा रही है कि यूएस के जो ट्रूप्स बचे हैं अफगानिस्तान में, आई थिंक अभी के हिसाब से करीब चार से पांच हजार ट्रूप्स और बचे होंगे, तो लगातार उनको विड्रॉ करने की कोशिश की जा रही है। तो कहीं ना कहीं चाइना कोशिश कर रहा है कि वहां पर अपना जो इन्फ्लुएंस है वो अफगानिस्तान के अंदर धीरे धीरे बढ़ा सके, क्योंकि जो वेस्टर्न पावर है जैसे कि यूएस हो गया वो वहां से विड्रॉ करना चाहता है। इनफैक्ट ये भी बताया गया कि ये जो 10 चाइनीज नेशनल पकड़े गए हैं उनमें से एटलीस्ट दो का डायरेक्ट कॉन्टैक्ट होता था हकानी नेटवर्क के साथ। देखिए हकानी नेटवर्क बेसिकली क्या है, आपने तालिबान के बारे में सुना होगा। तो तालिबान अक्सर क्या करता है, यहां पर जो भी बॉम्ब ब्लास्ट करना है, कुछ भी इस तरह की टेरर एक्टिविटीज करनी है तो वो हकानी नेटवर्क के थ्रू करवाता है। तो यहां पर डायरेक्ट लिंक हम ये जो टेरर ऑपरेशन सेल्स है वो सारी चीजें हम लिंक देख सकते हैं। इसके अलावा यहां पर अब अफगानिस्तान की गवर्नमेंट क्या कर रही है, तो इसके बारे में जब प्रेसिडेंट अशरफ गनी को बताया गया कि ये सारी चीजें सामने आई है, तो उन्होंने क्या किया, जो फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट है वहां के अफगानिस्तान के अमरुल्लाह सलेह, ध्यान रखिएगा अफगानिस्तान के अंदर आपको दो दो वाइस प्रेसिडेंट देखने को मिलेंगे, तो उसमें से एक जो पहले वाले वाइस प्रेसिडेंट है अमरुल्लाह सलेह, उनको ये पूरा काम सौंप दिया गया है अशरफ गानी के द्वारा, क्योंकि यहां पर चाइनीज नेशनल्स इन्वॉल्व हैं तो काफी सेंसिटिव केस है, तो इसके लिए उनको ये पूरा मामला दे दिया गया। And also let me tell you कि ये जो अमरुल्लाह सलेह हैं वो फॉर्मर चीफ रह चुके हैं अफगान इंटेलिजेंस एजेंसी के। तो यहां पर बेसिकली जो अमरुल्लाह सलेह हैं उन्होंने बातचीत किया चाइनीज एनवॉय के साथ, मतलब कि जो चाइनीज एम्बेसडर हैं Kabul के अंदर वैंग यू, तो उनके साथ यहां पर बातचीत किया गया और ऐसा पता चला है कि उन्होंने डायरेक्टली चाइनीज ऑफिशियल्स को बोला है, एनवॉय को बोला है कि आप पार्डन मांग लीजिए, एक फॉर्मल अपॉलजी आप दीजिए, क्योंकि आपने यहां पर बिट्रे किया है Kabul के ट्रस्ट को और जो इंटरनेशनल नॉर्म है, ये सारी चीजों को देखते हुए आपको एक फॉर्मल तरीके से अपॉलजी मांगनी होगी। अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो जितने भी टेन चाइनीज सिटीजन्स हमने पकड़े हैं उनके ऊपर क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स चलाया जाएगा हमारे द्वारा। तो ये सारी चीजें अब कोशिश की जा रही है अफगानिस्तान के द्वारा। अब देखना होगा कि क्या चाइनीज ऑफिशियल्स जो अपॉलजी है वो मांगते हैं कि नहीं। I am sure कि चाइना तो कभी अपॉलजी मांगेगा नहीं, बट लेट्स सी क्या होता है। लेकिन यहां पर एक और चीज सामने आई है दोस्तों, वो है आपका ईस्ट तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट, इसको शॉर्ट में कहा जाता है ETIM। तो इसके बारे में मैं सबसे पहले आपको बताता हूं। बेसिकली आपने यहां पर शिनजियांग प्रोविंस के बारे में सुना होगा, जैसे कि आप देख सकते हो ये आपका चाइना का मैप और ये वाला पार्ट आप देख सकते हो ये आपका शिनजियांग प्रोविंस। यहां पर बेसिकली क्या है, जो विगुर्स हैं वो चाहते हैं कि एक अलग देश उनका रहे, तो इसके लिए यहां पर एक टेरर आउटफिट बनाया गया है जिसका नाम है ETIM, that is East Turkestan Islamic Movement. वो चाहते हैं कि इसको ईस्ट तुर्किस्तान का दर्जा दिया जाए, वो चाइना से अलग हो जाए। तो बेसिकली क्या होता है, जो चाइना है वो यहां पर विगुर्स के ऊपर लगातार अटैक करता रहता है और कारण क्या देता है कि यहां पर ETIM का थ्रेट है इस पूरे शिनजियांग प्रोविंस में, वो टेरर आउटफिट फैलाने की कोशिश कर रहा है, इसलिए हम उनके ऊपर हमला करते हैं। तो बेसिकली एक एंगल इसमें यह भी आ रहा है कि चाइना के जो स्पाइंग पर्सन्स हैं, जो नेशनल्स हैं, जो कि अफगानिस्तान के अंदर इस तरह की गतिविधि कर रहे थे, तो हो सकता है कि वहां पर एक फेक ETIM बनाने की कोशिश की जा रही हो, एक फेक मॉड्यूल जो है ETIM का वो अफगानिस्तान के अंदर बनाया जा रहा हो, ताकि जो शिनजियांग के अंदर ये जो ETIM काम कर रहा है उनके साथ इसका लिंक हो सके, ताकि यहां पर उनके ऊपर कब्जा किया जा सके। तो मे बी ये भी एक एंगल सामने आ रहा है कि हो सकता है चाइना जो ETIM ऑपरेट कर रहा है शिनजियांग प्रोविंस से उसको पकड़ में ले सके, इसके लिए इस तरह की चीजें की जा रही हैं। बट ये अभी आशंका के लिए है, यहां पर इन्वेस्टिगेटर्स के द्वारा कोशिश की जा रही है कि एग्जैक्ट रीजन क्या है उसको यहां पर पता लगाया जा सके। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि जो ETIM है वो उसको टेरर टैग का दर्जा दिया गया था यूएस के द्वारा, लेकिन पिछले महीने की बात है कि यूनाइटेड स्टेट्स ने जो टेरर का टैग है ETIM के ऊपर उसको हटा दिया है, ऑल्दो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर इसको यहां पर टेरर का दर्जा अभी भी दिया हुआ है, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। अब लेट्स सी कि आगे क्या होता है, बट आई होप कि ये जो पूरा मामला सामने आया है इसमें आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। जाने से पहले मैं आपके लिए एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लेकर आया हूं। यहां पर अक्सर आप सुनते होंगे बाम ए दुनिया के बारे में, या फिर इसको रूफ ऑफ द वर्ल्ड भी कहते हैं। कौन से पर्टिकुलर रीजन को यह कहा जाता है, क्या आप मुझे बता सकते हो? इसका जो राइट आंसर है हमेशा की तरह मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टाग्राम पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से आप इसका राइट आंसर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.